किसकी बनेगी सरकार? कौन बनेगा मुख्य मंत्री? ये कुछी देर में साफ होने वाला है राजस्तान विदान सुभा चुनाव इस बार बड़ा ही रोचकरा है यहाँ पर एक रिवाज रहा है कि यहाँ पर 30 सालों से कोई भी सरकार अपने आपको रिपीट नहीं करवा पाई है चाए कॉंग्रेस हो या भाजपा लेकिन इस बार मुख्य मंत्रिया सो गैलोत कह रहे है कि रिवाज टूटेगा और राज बरकरार हैगा इस वक्त हम जलन मार्ट पर है जहां जैकपूर जिल्ले की जो विधान सबा है वहां की वोटों की गिंती चल रही है कॉमर्स कोलेज में और वहां पर आपको बता दे कि कुछी देन में वोटों गिंती सुरू होने वाली है सबसे पहले जो वोश्टल बैलेट है उससे गिंती की जाएगी आदे गंटे बार जो एवियम मसीन है उसकी गिंती सुरू की जाएगी और सवा नो बजे तक रूजान सामने आने लग जाएंगे अब देखना रोचक होगा कि जो विठाएक जो यहाँ पर पट्याक्सी है जो आईवे है अपना भागी का जो फैसला है उसका नतिजार कर रहे है तो उनको लेकर क्या नतीजे देखने को मिल सकते हैं आपको बता दे कि सबसे पहले जो रूजान आने की बात की जा रही है हमारे सुत्र के नुसार तो वो है अजमेर जिल्ले की दक्षिन जो विदान सबा है दक्षिन अजमेर की उसके बाद सबसे अंतिम जो सीव विदान सबा है बाड मेरे जिल्ले की वहाँ नतीजा देखने यहां से live कर रहे हैं। बात कर रहे हैं। और चुनाओं को cover करने आए है। दूर दूसरे आए हैं। अब राजास्तान का जो चुनाओं हैं बड़ा रोचक है। क्योंकि रिवाज पर सब्की नजर हैं। और मुख्यमंत्री एसो ग्यालोर रिवास तोड़ने की बात कह रहे है होता क्या है कौन बनता है मुख्यमंत्री किसकी बनती है सरकार क्योंकि इस बार जो एजिट पोल नज़र आ रहे है उसमें लग रहा है कि कांटे का मुकाबला है भाजपा और कॉंग्रेस में किसी को भी मुख्यमंत्री साफ मिलता हो नज़र नहीं आ रहा है जो निर्दिले है जो बागी होके छोटे मोटे दल से जो चुनाव लड़ रहे है मैदान में उत्रे है उन पर पूरा दारमदार है वो ही तैय करेंगे कि राज़स्तान में सरकार किसकी बनेगी भाजपा की या फिर कॉ कॉंग्रेस की आप पल-पल की अपडेट के लिए बने रहे है हमारे साथ दाफेक्ट इंडिया के साथ हम आपको पल-पल की जान करिया सठी क्विसलेसन करके देते रहेंगे कौन आगे चल रहा है कौन पर चल रहा है और कौन सी सरकार राज़स्तान में देखने को मिल सकती ह केमरा सात्ती योगिंदर सिंग के साथ मनिस गौर्ड जैपूर ताजा ख़वरों के लिए बिजिट करें दफेक्ट इंडिया की वेबसाइट और डाउनोड करें दफेक्ट इंडिया एप